नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में mahagathbandhan की सरकार में राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड सहित अलग-अलग दल इस मौजूदा दौर में नीतीश सरकार को समर्थन दे रहे हैं। लेकिन स्थिति ऐसी है कि घ-, mahagathbandhan में शामिल तमाम जो घटक दल हैं वे अलग-अलग समय में अपनी ही सरकार में एक दूसरे दल के खिलाफ अलग-अलग तरीके के कटाक्ष करते रहते हैं। और कुछ ऐसा ही एक बार फिर से देखने को मिल रहा है जब राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड के रिश्तों को लेकर के ऐसी कयासबाजियां चल रही हैं कि दोनों के बीच रिश्ते मधुर नहीं हैं। और इन सब में bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेहद खास माने जाने वाले एमएलसी सुनील सिंह के बयान इन दिनों काफी सुर्खियों में हैं। और विशेषकर अब उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर जो एक पोस्ट किया है उससे उन्होंने bihar के कुछ लोगों पर संकेत किया है कि वे अपने आप को ईमानदार तो बताते हैं लेकिन बेईमानों से घिरे हैं। दरअसल सुनील सिंह जो मौजूदा समय में एमएलसी हैं और बिस्कोमान के अध्यक्ष भी हैं, उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाला है और उस पोस्ट में उन्होंने काफी तल्ख अंदाज में बिना किसी का नाम लिए हुए कटाक्ष किया है। पहले आप देखिए कि उन्होंने सोशल मीडिया पर क्या लिखा है। दरअसल राजद एमएलसी सुनील कुमार सिंह ने अपने Facebook पोस्ट पर लिखा है कि देखिए मित्रों, मैं तो बिस्कोमान के अध्यक्ष के रूप में झूठी ही सही लेकिन ईमानदारी की ख्याति तो प्राप्त कर लिया हूं, परंतु मेरे नाक के ठीक नीचे और अगल-बगल में उंगलीमाल डाकू और डाकू खड़क सिंह जैसे कुख्यात पदाधिकारी बैठे हैं। फिर भी चाहे जो कुछ भी हो, मैं तो ईमानदार हूं ना। वही हालत तो कहीं इस प्रदेश के dot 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 question mark. देखिए मित्रों, कृपया इसे अन्यथा नहीं लेंगे, यह मेरी व्यक्तिगत अभिव्यक्ति है। दरअसल सुनील कुमार सिंह ने इस पोस्ट के माध्यम से यह बताया है कि वे बिस्कोमान के अध्यक्ष के रूप में खुद की जो उनकी ख्याति है वह ईमानदारी की है और यह भी उन्होंने कहने से नहीं चूका है कि झूठी ही सही लेकिन ईमानदारी की ख्याति है। और यह भी वे बताते हैं कि उनके नाक के ठीक नीचे कई ऐसे पदाधिकारी हैं जो अंगुलीमाल और डाकू खड़क सिंह जैसे कुख्यात हैं। इतना ही नहीं, सुनील सिंह यहीं पे नहीं रुकते हैं। उन्होंने अपने आप को ईमानदार बताते हुए और पदाधिकारियों को डाकू अंगुलीमाल और खड़क सिंह बताते हुए यह भी लिखा है कि वही हालत तो कहीं इस प्रदेश के। और फिर उन्होंने एक क्वेश्चन मार्क दिया है, एक ब्लैंक स्थान दिया है, खाली जगह छोड़ दिया है। अब इस खाली जगह में वो किसका नाम भरना चाहते हैं, यही एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि आखिर इस प्रदेश के वे कौन से लोग हैं जिस पर सुनील सिंह निशाना साध रहे हैं। दरअसल सुनील सिंह का यह मसला कोई आज का नहीं है। अगर आप पिछले दो तीन दिनों में bihar की राजनीति में देखिएगा तो शिक्षा विभाग इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है।
शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के बीच के रिश्ते काफी तल्ख बताए जा रहे हैं। दोनों के बीच में ऐसी चिट्ठीबाजी भी हुई जिसमें साफ प्रतीत हुआ कि दोनों के बीच में रिश्ते बिल्कुल भी मधुर नहीं हैं और बीच बचाव करने के लिए खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आना पड़ा और राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को इस मसले पर नीतीश कुमार को फोन भी करना पड़ा। और इन सब के बीच तब भी सुनील कुमार ने कहा था कि bihar में मंत्रियों पर नकेल कसने के लिए मुख्यमंत्री अपने चार पांच ऐसे अधिकारियों को लगाए रहते हैं। उनके इस बयान के बाद में जनता दल यूनाइटेड की ओर से भी प्रतिक्रिया आई और bihar के जनता दल यूनाइटेड के वरिष्ठ नेता और नीतीश सरकार में मंत्री अशोक चौधरी ने कहा था कि सुनील सिंह जैसे लोगों के बोलने पर हम कोई विशेष ध्यान नहीं देते हैं, हमें केवल लालू यादव और राबड़ी देवी से मतलब है। यानी कि एक ओर सुनील सिंह ने यह कहा कि नीतीश कुमार मंत्रियों पर नकेल कसने के लिए अपने कुछ अधिकारियों को छोड़े रहते हैं, तो दूसरी ओर जनता दल यूनाइटेड को उनका यह बयान नागवार गुजरा। लेकिन सुनील सिंह अब वहीं चुप नहीं रहे हैं। सुनील सिंह ने इस बार फिर से अपने Facebook पोस्ट के माध्यम से बताया है कि वे झूठे ही सही लेकिन ईमानदार हैं। यानी कि सुनील सिंह यह कहते हैं कि उन्हें जो ईमानदार कहा जा सकता रहा है यह हो सकता है कि झूठी बात हो। और वह यह भी कहते हैं कि उनके नाक के नीचे जो पदाधिकारी काम करते हैं उनकी स्थिति अंगुलीमाल और खड़ग सिंह जैसे डाकुओं से है, लेकिन इन सब के बाद भी वे अपने आप को ईमानदार कहने से नहीं चूकते। और उनके निशाने पर बिना किसी का नाम लिए वो यह भी बताते हैं कि आखिर इस प्रदेश के वे कौन शख्स हैं जिन पर सुनील सिंह निशाना साध रहे हैं और बता रहे हैं कि वे भी अपने आप को ईमानदार कहते हैं, लेकिन वे बेईमानों से घिरे हुए हैं और वे बेईमान अंगुलीमाल और खड़ग सिंह जैसे लोग हैं। सुनील सिंह का यह संकेत किसकी ओर है और आखिर किस व्यक्ति को सुनील सिंह इशारों इशारों में बता रहे हैं कि उनका हालात जो प्रदेश में है वह डाकू खड़ग सिंह और खड़ग सिंह अंगुलीमाल जैसे डाकुओं से घिरे रहने वाले एक व्यक्ति के रूप में है। कहीं यह संकेत किसी शीर्ष पद पर बैठे हुए किसी नेता पर तो नहीं है और कहीं यह संकेत उस पर तो नहीं है जिसके साथ bihar में मौजूदा दौर में राष्ट्रीय जनता दल mahagathbandhan में बना हुआ है। आखिर सुनील सिंह किस पर अपना यह संकेत दे रहे हैं, किस पर कटाक्ष कर रहे हैं, उनके निशाने पर कौन है? वे पहले भी bihar में जो शीर्ष सत्ता पर बैठे लोग हैं उनको निशाने पे ले चुके हैं। तो आखिर bihar की राजनीति में राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड के रिश्ते कहीं कोई तल्ख तो नहीं है। और इसमें सुनील सिंह जो lalu yadav के बेहद करीबी माने जाते हैं, उनका भी यह अंदाज आखिर किसको निशाने पर लेने पर है, यह अपने आप में एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और वही प्रश्न चिन्ह आज सुनील सिंह ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के माध्यम से भी लगाकर छोड़ रखा है।